अगर आप भी चाहते हैं एंजल के साथ कनेक्शन बनाना, बहुत टाइम से आप सुन तो रहे हो लेकिन आपको पता नहीं है किस तरह से इनसे हेल्प मांगी जाती है, किस तरह से इनके साथ कनेक्ट हुआ जाता है और कैसे ये आपके पास इंस्टेंट आती हैं। जी हाँ, ऐसा कोई प्रोसेस है, सब कुछ बताने वाली हूँ। अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल easy life triple one के ऊपर। आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि किस तरह से आप एंजल को बुला सकते हैं या फिर उनकी एनर्जी से कनेक्ट कर सकते हैं खुद को। तो जैसा कि हमने बचपन से ही सुना है परियों की कहानी, जिसमें एक बहुत ही सुंदर सी लड़की होती है जिसके फेदर होते हैं, और अभी जब सभी लोग बड़े होते हैं तब भी उनके मन में वही इमेज बनती है कि अगर एंजल है, परी है, मीन्स वो लड़की होगी और बहुत सुंदर पंख होंगे, वाइट कलर का कपड़ा होगा। बट ऐसा कुछ नहीं है गाइस, वो एक प्योर लाइट है और उनका कोई जेंडर नहीं होता है, ठीक है, ना ही उनके पास कोई शरीर होता है। वो किसी भी रूप में आपके सामने आ सकती हैं और हमेशा ही हमारे साथ ही रहती हैं। हमें पता नहीं है कि कौन है, कहाँ है। अगर आप चाहते हैं उनके साथ कनेक्शन बनाना, सबसे पहला काम आप अपने घर की साफ़ सफाई रखा कीजिए। खुशबूदार चीज़ें रखिए घर में, ज़्यादा फूल रखिए, फूल नहीं रख सकते हमेशा धूप जला के रखिए। और अगर आप इनके साथ कभी भी ऐसी ज़रूरत पड़े जब आपको इनके साथ कनेक्शन बनाना है, अर्जेंट है, सिंपल सा आप कोई भी खुशबूदार धूप जलाएंगे, साथ में आप कैंडल जला सकते हैं और एक ग्लास में, कांच के ग्लास में पानी रख सकते हैं। देन आप जैसे मेडिटेशन के लिए बैठते हैं वैसे ही सिंपली बैठ जाना है, डीप ब्रीथिंग करना है थ्री टाइम्स, यानी तीन बार लंबी गहरी सांस लेंगे, होल्ड करेंगे एंड छोड़ेंगे। उसके बाद आंखों को बंद कर लीजिए और फील कीजिए कि आप एक पॉजिटिव लाइट के साथ जुड़ चुके हैं। इतना जब आपको फील होने लगे, आप दोनों हाथों को जोड़िए, देन प्रेयर कीजिए कि हे दिव्य शक्तियाँ, ब्रह्मांड की शक्तियाँ, देवदूत, एंजल्स, आप उन्हें जिन नामों से पुकारते हैं, आप मेरी मदद करें, मुझसे कनेक्ट हों, मेरी बातों को सुनें, मेरी प्रार्थना को सुनें। मेरी कामना है कि आप मेरे सामने आएँ, मेरी मदद करें, मेरी प्रार्थना को सुनें। आप जैसे अपने पेरेंट्स से हाथ जोड़ के बोलते हैं ना, कैसे बचपन में बच्चे हाथ जोड़ लेते हैं कोई भी चीज़ उन्हें चाहिए होती है तो, बिल्कुल उसी तरह से कोई पार्टिकुलर प्रेयर नहीं करना है, ठीक है। शुरू शुरू आपको ऐसे ही करना होता है। थैंक यू बोलिए बहुत सारा, फिर भी आपको कुछ रियलाइज़ नहीं हो रहा है, आप हो ओपन ओपन प्रेयर कीजिए। Dear angel, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. ये प्रेयर आप दस मिनट कीजिए, पंद्रह मिनट कीजिए, आप खुद फील करने लगेंगे कि आपके आसपास एंजल आ चुकी हैं। जैसे ही ऐसा महसूस होने लगे, हो सकता है आपकी आंखों में आंसू आए, आपके रोंगटे खड़े हो जाएं, इस तरह के साइन मिले तो समझ लीजिए कि वो पॉजिटिव शक्ति आपके आसपास है। अब आप अपनी प्रॉब्लम उनके साथ शेयर कर सकते हैं, आप अपनी विश उनसे बोल सकते हैं कि मुझे ये विश मैनिफेस्ट करनी है और आपका काम हो जाएगा। जी हाँ गाइस, इसी तरह से हम एंजल को लेटर भी लिखते हैं। तो अगर आप लोग चाहेंगे, कमेंट करेंगे भर भर के, तो मैं उसकी वीडियो भी लाऊंगी। इस वीडियो में इतना ही। अगर आप इस तरह की वीडियो रेगुलर चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और डेली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। आप चाहते हैं अपने बैड कर्मा को हील करना तो अपनी छतों पर चिड़ियों के लिए दाना रखें, दाना नहीं है रोटी रखिए, पानी रखिए, ताकि वो खाएं और आपके बैड कर्मा को हील करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Radhe Radhe.